बात करते हैं makar rashi की। जो makar rashi के जातक हैं, आज आपको अचानक देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ बढ़ोतरी होते हुए दिख रही है। आपके रोग और शत्रु और विरोधी परास्त होंगे। यात्रा से धन लाभ होगा। व्यापार में अगर कोई भी पूंजी निवेश आपने कर रखा है तो उसमें आपको बड़े पैमाने पर लाभ मिलेगा। सरकारी नौकरी में बुलावा आ सकता है, साक्षात्कार हेतु भी बुलावा आ सकता है। कई महत्वपूर्ण कार्य होने की संभावना बन रही है। वाणी पर संयम आवश्यक है। सावधानी क्या बरतनी है? तेज गति से तेज गति की वाहन चलाने से बचें। उपाय क्या करना? ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। ओम Jayanti मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमस्तुते। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं Bhagya Guru कार्यक्रम। Bhagya Guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांगों की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रमा किस राशि पर है, राहु काल कब है, दिशा शूल कब है, कौन सा तिथि है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, कौन सा नक्षत्र है, राहु काल कब है, शुभ तिथि क्या है, सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे। बात करेंगे आज के महामंत्र की कि आज के महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ होगा। और इसके बाद बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज किसका भाग्योदय होगा, कौन खेल के क्षेत्र में यह सर्जित करेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, किसको सरकार में उच्च पद की प्राप्ति होगी, राजनीतिक स्थिति आपकी क्या रहेगी, धन दान की स्थिति क्या रहेगी, माता पिता के स्वास्थ्य की क्या स्थिति रहेगी, विस्तार से आपको बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए Bhagya Guru कार्यक्रम। अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 17 अगस्त 2024, दिन है शनिवार, तिथि है द्वादशी, नक्षत्र है पूर्वाषाढ़ नक्षत्र। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के आठ मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के तिरपन मिनट पर। बालोकरण है, धनु राशि में चंद्रमा रहेगा। शुभ मुहूर्त है बारह बजे से लेकर के दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह नौ बज के उन्नीस मिनट से लेकर दस बज के पंद्रह मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है धनु राशि में, तो जब धनु राशि में चंद्रमा हो तो आज आपको क्या करना है कि अपने मन पर नियंत्रण रखें, इमोशंस में आके कोई भी निर्णय न लें, दिल की बजाय दिमाग की बात सुनें और आज जो भी प्लान करेंगे आपकी योजनाएं सफल होंगी। तो अपने टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई भी कार्य न करें, क्योंकि राहु काल में किया गया कार्य पूर्ण नहीं होता, तो राहु काल में किया गया कार्य निषिद्ध माना जाता है।
इसके बाद आप क्या करें कि जो यात्रा है आपकी, तो यात्रा खास तौर से दिशाशूल में यात्रा वर्जित है। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो माता पिता का चरण स्पर्श करके दही गुड़ का तिलक लगा करके छोटी दूरी की यात्रा कर सकते हैं। और अगर जब कोई खरीदारी करना चाहते हैं, कोई नया व्यापार करना चाहते हैं, स्टार्टअप इत्यादि खोलना चाहते हैं, कोई बड़े लेवल पर कोई नए तरह का व्यवसाय करना चाहते हैं, तो शुभ मुहूर्त में इसकी शुरुआत करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शनि देव का है। शनि के इस मंत्र का जप करने से आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान होता है। यदि आपकी कुंडली में शनि की साढ़े साती, ढैया या शनि की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा चल रहा है, ऐसे परिस्थिति में अगर आप इस महामंत्र का जप करते हैं तो यह महामंत्र आपके लिए काफ़ी लाभप्रद सिद्ध होगा। आपकी परेशानियां समाप्त होंगी और आप उत्तरोत्तर आगे बढ़ेंगे।